Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम इस वीडियो में class8 का Social Science का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे, जो कि इसका सेशन है 2024-25 और सैम्पल पेपर बिल्कुल लेटेस्ट है। और आपको जो टाइम दिया जाएगा पेपर करने का वो ढाई घंटे का रहेगा, दो घंटे तीस मिनट, और जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा वो पूरा सिक्सटी मार्क्स का होगा। तो आइए इस वीडियो में क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन खंड का, का क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल सुनहरा रेश के नाम से भी जानी जाती है? तो इसमें हमारा पहला ऑप्शन है कपास, गेहूं, चावल या जूट। तो इसमें हमारा क्या होगा ऑप्शन करेक्ट? डी, जूट। ठीक है, अब है हमारा सेकंड क्वेश्चन, 1756 में डैश मृत्यु के बाद सिराजुल बंगाल का नवाब बना। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर कौन सा होगा? हैदर अली, मीर जाफर, अली वर्दी खान या टीपू सुल्तान। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा सी, अली वर्दी खान। ठीक है, अब थर्ड क्वेश्चन, हंगरी देश के साथ हमारे देश के संबंध किस प्रकार के होने चाहिए, इस विषय पर निर्णय लेने का अधिकार किस सरकार के पास है? केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय सरकार या न्यायपालिका। कौन सी सरकार के पास है? केंद्र सरकार। फोर्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक रोपाण कृषि का उदाहरण नहीं है? तो इसमें कौन सा नहीं है? पहला है काजू, चावल, कपास या चाय। कौन सा नहीं है इसमें? चावल। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। फिफ्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संसद का अंग है? तो इसमें हमारा कौन सा अंग है? पहला है हमारा ऊपर, ओ, ऊपर, हाँ, उपराज्यपाल, महालेखा एवं नियंत्रण परीक्षक, भारतीय चुनाव आयोग या लोकसभा। तो इसमें हमारा ऑप्शन होगा बी। फिर है सिक्स्थ क्वेश्चन, 1947 में पूर्व भारत में एकमात्र इस्पात का कारखाना डैश था। पहला है option Tata iron and steel Jamshedpur, या फिर क्या कहते हैं रिलायंस इन, ओ, Reliance Industries, Adani power limited या फिर डालमिया इंटरप्राइजेस, इंटरप्राइजेस सॉरी। ठीक है, तो इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? A, Tata iron and steel Jamshedpur. फिर हमारा सेवन्थ क्वेश्चन, लोकसभा में निर्वाचित सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? कितनी होती है? 543। इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा ए। अब आता है हमारा एट्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या भारतीय संविधान की एक विशेषता है? राजकीय धर्म, शक्तियों का बंटवारा या फिर राजतंत्र या केंद्रित शासन व्यवस्था। इसमें हमारा क्या होगा करेक्ट आंसर? Option B.
शक्तियों का बंटवारा। ठीक है, अब है हमारा नाइन्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित ऐतिहासिक घटनाओं को कालक्रमानुसार लगाकर सही विकल्प का चयन कीजिए। पहला है प्लासी की लड़ाई, फिर है मीर जाफ़र की दूसरी बार नवाब बनना, मीर मीर कासिम का नवाब बनना, फिर है बक्सर की लड़ाई। तो इसमें हम इसको किस तरीके से अरेंज करेंगे? पहला वन टू थ्री फोर, तो ये सीक्वेंस वाइज सारा सही है, तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा डी। ठीक है, अब आता है हमारा टेंथ क्वेश्चन। टेंथ क्वेश्चन क्या है? जनसंख्या पिरामिड क्या है? जनसंख्या पिरामिड क्या है? जनसंख्या का आयु, लिंग, संगठन को उल्लेखित निरूपण, या फिर जब किसी क्षेत्र का जनघनत्व इतना बढ़ जाता है कि लोग ऊंची इमारतों में रहते हैं, या फिर सी ऑप्शन होगा बड़े नगरीय क्षेत्रों में जनसंख्या वितरण का प्रतिरूप, ग्रामीण जनसंख्या की जीवन प्रत्याश। इसमें हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? ए, जनसंख्या का आयु, लिंग, संगठन का आलेखी निरूपण निरूपण। ठीक है, अब आता है हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन, भारतीय संविधान का अनुच्छेद सेवनटीन का कोई अंग होगा इसमें हमको बताना है। जैसे कि पहला ऑप्शन है अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है, समानता का उन्मूलन करता है, स्वतंत्रता का उन्मूलन करता है, या फिर संवैधानिक उपचारों को उपचारों का अधिकार प्रदान करता है। तो इसमें हमारा कौन सा होगा ऑप्शन? इसमें होगा हमारा ए। अब है हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन, सलाबाई की संधि किनके मध्य हुई थी? अंग्रेजों और मुगलों, अंग्रेजों और मराठों, अंग्रेजों और राजपूतों, अंग्रेजों और नवाबों। तो इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन बी, अंग्रेजों और मराठों। सलाबाई की संधि किनके मध्य हुई? अंग्रेजों और मराठों। ठीक है, अब हमारा आता है थर्टीन क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह की मृत्यु रंगून में हुई? किसकी रंगून में किसकी हुई थी? औरंगजेब या फिर शाहजहाँ या फिर बहादुर शाह जफर या फिर जहांगीरी जहांगीर। इसमें हमारा क्या होगा ऑप्शन सी, बहादुर शाह जफर। ठीक है, अब है हमारा फोर्टीन क्वेश्चन, इसको पढ़ते हैं। मनीषा के समानता के अधिकार का हनन किया गया है, उसके इसके उसे इसके लिए अदालत जाने से भी रोका जा रहा है। बताइए मनीषा के किस मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है? तो इसमें पहला ऑप्शन है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और संवैधानिक उपचारों का अधिकार और सांस्कृतिक एवं शैक्षिकरण अधिकार। तो इसमें इसका किस चीज़ का हनन हो रहा है, कौन से अधिकार का? सो ऑप्शन इसमें हमारा होगा सी, संवैधानिक उपचारों का अधिकार।
अब है हमारा फिफ्टींथ क्वेश्चन, आई थिंक, हाँ फिफ्टींथ क्वेश्चन है, नीचे दिए गए प्रश्न में दो प्रकथन दिए गए हैं, एक संकल्पन सा और दूसरा कारण का कथन को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो इसमें हम हमारा पहला कथन का या सा, हाँ सा है, वनों का संरक्षण अवश्य है, आवश्यक है। कारण इसका दिया गया है वन हमारी संपदा है। तो इसमें हमारा क्या होगा ऑप्शन? पहले स्टेटमेंट ये दोनों दी गई हैं, इसका कारण भी दे रखा है। अगर वो उससे मैच करता होगा तो उस हिसाब से हमें जो इसकी स्टेटमेंट दी गई है तो हम उसको टिक लगाना होगा। तो पहली स्टेटमेंट क्या है? संकल्पना सा एवं कारण का दोनों सही है, एवं कारण संकल्पना की सही व्याख्या है। तो आई थिंक उसकी सही व्याख्या भी है ये। ऑप्शन बी पढ़ते हैं, संकल्पना सा एवं कारण का दोनों दोनों सही है परंतु कारण संकल्पना की सही व्याख्या नहीं है, ये भी गलत है। तो ऑप्शन सी है संकल्पना सा सही है एवं कारण का गलत है। मतलब इसने क्या कहा है, सा सही और कारण आर गलत, पर आई थिंक मेरे हिसाब से नहीं है, दोनों ही सही है स्टेटमेंट ये। और, और डी है ऑप्शन संकल्पना सा गलत है परंतु कारण का सही है नहीं। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ए, वो संकल्पना सा एवं कारण का दोनों ही सही है, ठीक है, और वह एवं कारण संकल्पना की सही व्याख्या कर रहा है, तो हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, ठीक है। अब आते हैं खंड खा पे। अब हमारा खंड खा का पहला क्वेश्चन, खंड खा के हिसाब से दूसरा क्वेश्चन, ठीक है, क्या है, हाशियाकरण, हाशियाकरण से निपटने हेतु कुछ सुझाव दीजिए। ये आपका टू मार्क्स का होगा क्वेश्चन। खंड खा में जो होंगे दो दो नंबर के क्वेश्चन होंगे चार जो आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इसका हम आंसर देखते हैं क्या होगा। देखिए सेकंड का आंसर क्या होगा, हाशियाकरण से निपटने के लिए उपाय किए जा सकते हैं, जैसे, हाँ, हाशियाकरण का मतलब है कि किसी व्यक्ति का समुदाय के किनारे पर ढकेल देना। हाशियाकरण से निपटने के लिए किसी व्यक्ति का समुदाय को यह बताना चाहिए कि वह महत्वपूर्ण है, ठीक है। स्टूडेंट जो हमारा पहला क्वेश्चन था उसका कुछ जो आंसर है वो आधा है, तो मैंने उसका पूरा आंसर इधर लिख रखा था, वो बाय मिस्टेक वो वहाँ आधा रह गया था। अब हम इस आंसर को पूरा करते हैं कि हाशियाकरण से निपटने के लिए क्या उपाय हो सकते हैं। तो पहला है, सरकार को अपने साथ हुए अन्याय के बारे में बताकर ध्यान देने के लिए मजबूर करना चाहिए। सरकार को इन कानून को लोग लागू करने के लिए दबाव डालना चाहिए। और दलित और आदिवासी समुदाय के छात्रों के लिए मुफ्त या रियायती छात्रावास की सुविधा उपलब्ध करानी चाहिए। और आरक्षण नीति के जरिए व्यवस्था में असमानता को दूर किया जाना चाहिए। तो ये हमारा पूरा आंसर होगा। अब आइए चलते हैं हम इसका और वाला ऑप्शन को देखने के लिए, ठीक है। इसका आगे का क्वेश्चन है, हाशियाकरण के दुष्परिणाम बताइए। तो इसके दुष्परिणाम देखते हैं, आइए।
इसका आंसर होगा, हाशियाकरण का एक प्रमुख दुष्परिणाम है, जैसे सामाजिक समस्याओं का उत्पन्न होना, और यह व्यक्ति का सामाजिक अलगाव में डाल सकता है और उसे समाज में समाहित नहीं होने का एहसास हो सकता है। ठीक है, अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, भारत में अंग्रेजी शासन को बढ़ाने में पलसी की लड़ाई का महत्व बताइए। तो आइए देखते हैं इसका आंसर। इसका आंसर क्या होगा, देखिए थर्ड का, पलसी की लड़ाई में लड़ाई ने भारत में अंग्रेज अंग्रेजी शासन को बढ़ाने में अहम भूमिका निभाई थी। इस लड़ाई के बाद भारत में अंग्रेज़ों का प्रभाव बढ़ा और धीरे-धीरे ब्रिटिश समाज ब्रिटिश साम्राज्य का विस्तार हुआ। इस लड़ाई के बाद अंग्रेज़ों ने बंगाल पर राजनीतिक प्रभुत्व हासिल कर लिया और इस लड़ाई के बाद बंगाल में मुगलों को मिलने वाली आमदनी बंद हो गई। तो आप दो नंबर में इतना लिख सकते हैं, बहुत काफ़ी रहेगा, इनफ है तीन चार लाइन। ठीक है, यहाँ पे हमारा आंसर ख़त्म होता है। चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, भू निम्नीकरण के कोई दो कारण बताइए। ठीक है, ये भी हमारा टू मार्क्स का है, तो आइए इसके भी आंसर देखते हैं। मृदा अपरदन, जल जमाव या फिर रासायनिक उर्वरकों को अधिक से अधिक उपयोग करो और निर, निर्वनीकरण, अत्यधिक पशुचारण, अकल सफल उत्पादन, नगरीकरण और मरुस्थल का विकास, औद्योगिक एवं खनन गतिविधियाँ आदि मृदा निम्नीकरण के कारण के प्रमुख कारण हैं। ये इनके प्रमुख कारण हैं। आइए हम देखते हैं अपना फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, जलियांवाला बाग हत्याकांड पर अपने विचार प्रकट कीजिए। अपने विचार प्रकट करने हैं जलियांवाला बाग के हत्याकांड के ऊपर, तो चलिए इसका आंसर देखते हैं।
अथवे वाले को दो दो ले
हाँ, ये रहा। इस दौरान मरने वालों में युवा, महिलाएं, वृद्ध, बच्चे, सभी उम्र के लोग शामिल थे। इस निर, इस निर, इस निर्लज वह कुख्यात जलियांवाला बाग हत्याकांड से पूरा देश सतर्क रह गया था। यह एक हिंसक जानवर द्वारा अपने शिकार के प्रति की जाने वाली क्रूरता से भी अधिक दर्दनाक कृत्य था। संपूर्ण देश में इस बर्बर हत्याकांड की निंदा की गई थी। आप इसको अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं, जैसा कि आपने अपनी बुक में हिसाब से पढ़ रखा है। यह नहीं कि जो मैं आपको बता रहा हूँ कि यही सब कुछ बिल्कुल एग्जैक्ट सही है, ये सब अप्रोप्रिएट होता है क्योंकि हर कोई अपना आंसर बना के लिखता है। तो उसमें कई सारी बातें हैं, कई सारे कांड हुए हैं, उसमें कई सारी लाइनें हैं, आप कुछ भी बना के लिख सकते हैं अपने हिसाब से, पर वो उससे ही रिलेटेड होना चाहिए, कुछ ऐसा उल्टा सीधा नहीं लिखना जो कि आपके नंबर कट हो सकें उसमें। ठीक है, अब हम अपना इसका और का ऑप्शन का आंसर देखते हैं।
इसकी ऊपर।
हमारा फिफ्थ का ऑप्शन का होगा इसका जो और में दे रखा है अथवा में, राउल्ट सत्याग्रह की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। आइए इसकी देखते हैं विशेषताओं। राउल्ट सत्याग्रह की कुछ विशेषताएं यह रही, जैसे राउल्ट सत्याग्रह ब्रिटिश सरकार के दमनकारी रोलेट एक्ट के खिलाफ शुरू किया गया था। यह आंदोलन महात्मा गांधी के नेतृत्व नेतृत्व में चला था। अब जैसे जैसे फर्स्ट पॉइंट है, ये सेकंड पॉइंट है। थर्ड पॉइंट क्या है, यह ब्रिटिश शासन के खिलाफ अहिंसक सविनय अवज्ञा का पहला बड़े पैमाने पर संगठित आंदोलन था। ठीक है, ये इसके तीन पॉइंट हमने बता दिए कुछ। अब चलते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिक्स्थ। अब हमारा खंड ग है, जो कि हमारे कुछ दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे इसमें से हमको इन दोनों में से कोई एक करना होगा और इन दोनों में से कोई एक करना होगा। तो आपका ये तीन नंबर का होगा, ये थ्री मार्क्स का, ये भी थ्री मार्क्स का, तो आपका टोटल सिक्स नंबर का ये हो जाएगा। तो पहला क्वेश्चन क्या है, राज्यसभा, वो राज्यसभा की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। और सेकंड है लोकसभा की विशेषता का उल्लेख कीजिए। पहले हमको राज्यसभा के बारे में बताना है, फिर लोकसभा के बारे में बताना है। तो आइए देखते हैं। राज्यसभा की कुछ विशेषताएं इस प्रकार हैं, जैसे यह भारतीय संसद का उच्च सदन है, पहला पॉइंट। राज्यसभा में अधिकतम ढाई सौ टू फिफ्टी सदस्य हो सकते हैं। इनमें से टू थर्टी एट सदस्य राज्य और संघ शासित प्रदेशों के प्रतिनिधि होते हैं और बारह सदस्यों को राष्ट्रपति नामित करते हैं। यह हो गया हमारा सेकंड पॉइंट। और थर्ड, राज्यसभा एक स्थायी सदन है और इसे भंग नहीं किया जा सकता। ठीक है, ये थर्ड पॉइंट। अब आता है लोकसभा के बारे में बताना था कि कुछ विशेषताएं जैसे कि क्या है, इस प्रकार है। लोकसभा भारत की संसद का निचल निचला सदन है। ठीक है, पहला तो पॉइंट। फिर है लोकसभा के सदस्यों का चुनाव सार्वभौम वयस्क मताधिकार के आधार पर होता है। लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या क्या है, 550 हो सकती है। इनमें से 530 सदस्य राज्यों को प्रतिनिधित्व करते हैं और 20 सदस्य संघ शासित प्रदेशों का। ठीक है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन का ये कंप्लीट होता है आंसर सिक्स का भी। अब चलते हैं सेवन्थ क्वेश्चन की तरफ। सेवन्थ क्वेश्चन है, भारतीय शिक्षा को लेकर प्राच्यवादी परंपरा के दृष्टिकोण का वर्णन कीजिए। और इसका अथवा में एक और है, भारतीयों की शिक्षा के संबंध में महात्मा गांधी के दृष्टिकोण का वर्णन करना है। ठीक है, तो पहला हम ऑप्शन का आंसर देखते हैं, भारतीय शिक्षा को लेकर प्राच्यवादी परंपरा के दृष्टिकोण का वर्णन। आइए, भारतीय शिक्षा को लेकर प्रतिवादी परंपरा का दृष्टिकोण के बारे में कुछ बातें, जैसे औपनिवेशिक भारत में शिक्षा के क्षेत्र में दो तरह के दृष्टिकोण थे, पहला प्राच्यवादी और फिर है पश्च पश्चातवादी।
पहला है प्रत्ययवादी। यह लोग मानते थे कि भारत में पारंपरिक शिक्षा और ज्ञान को बढ़ावा देना चाहिए और शिक्षा को माध्यम स्थानीय भाषा होनी चाहिए। डॉक्टर एच एच विल्सन और एच डी प्रिंसेप जैसे प्रत्ययवादियों विदों ने संस्कृत, अरबी और फारसी भाषाओं का शिक्षा का माध्यम बनाने बनाने की वकालत की। ठीक है, और फिर क्या लिखा है, पश्चातवादी कौन से थे? यह लोग मानते थे कि शिक्षा व्यवहारिक और उपयोगी होनी चाहिए और शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी होना चाहिए। चार्ल्स ट्रेवो ट्रेफिलियन और एलिंक एलिफिंस्टन जैसे अंग्रेजवादियों ने अंग्रेजी माध्यम से पश्चिमी शिक्षा देने की वकालत की। ये दोनों की पॉइंट ऑफ व्यू से बात हो चुकी है। और चलते हैं हम इसका, इसका एक और ऑप्शन का आंसर था, देखिए वो भी देख लेते हैं। भारतीयों की शिक्षा के संबंध में महात्मा गांधी का दृष्टिकोण पूछा था, तो के विचार इस प्रकार थे, जैसे शिक्षा का मकसद है चरित्र निर्माण। गांधी जी का मानना था कि शिक्षा का मुख्य उद्देश्य चरित्र का निर्माण, मतलब हमारी पर्सनैलिटी डेवलप होनी चाहिए सबसे पहले तो, ठीक है। फिर शिक्षा में शारीरिक श्रम का महत्व, गांधी जी ने शिक्षा में शारीरिक श्रम का विशेष महत्व दिया। बुनियादी शिक्षा, गांधी जी ने नई तालीम या बुनियादी शिक्षा की अवधारणा विकसित की। मातृभाषा में शिक्षा, गांधी गांधी जी ने मातृभाषा में शिक्षा का समर्थन किया। शिक्षा का मतलब है सर्व सर्वांगीण विकास। गांधी जी का मानना था कि शिक्षा से शरीर, मन और आत्मा का विकास होना चाहिए। शिक्षा से स्वतंत्रता और आत्मनिर्भरता मिले। गांधी जी का मानना था कि शिक्षा का मकसद स्वतंत्रता और आत्मनिर्भरता व्यक्ति बनाना है। ठीक है, यहाँ पे गांधी जी के कुछ व्यूज़ थे वो हमने बता दिए। अब चलते हैं हम एट्थ क्वेश्चन की तरफ। अब आता है हमारा खंड ड, जो कि हमारा फाइव मार्क्स का होगा एक क्वेश्चन, ठीक है। हम्म दो होंगे, जैसे ये और ये, हमारे इसमें से एक करना होगा कोई, और इसमें तो हमने करना ही करना होगा, कोई भी चॉइस नहीं है। तो पहला क्वेश्चन है मृदा संरक्षण के उपाय बताइए। आइए इसके हम आंसर देखते हैं। आइए हम इसका आंसर देखते हैं। पहला क्या है, वृक्षारोपण। वनों की रक्षा करें और ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं। वायु का वायु के प्रभाव को कम करने के लिए पेड़ों की सघन कताएँ कतार लगाएं, ठीक है। फिर है सीढ़ीदार खेती, पहाड़ी ढलानों पर सीढ़ीदार खेती करें और इसके लिए ढलानों को काटकर चौड़ी सीढ़ियाँ बनाई जाती हैं और उन पर खेती की जाती है। फिर है, सॉरी गाइस थोड़ा वो वर्क नहीं कर रहा है ब्रश मेरा इसमें, हाँ, समोच्च रेखियाएँ जुताई और कटदूर जुताई करें।
कवर फसलें, नाइट्रोजन फिक्सिंग फसलें, सफ़ेद शलजम, मूली और कवर फसलों को नकदी फसलों के साथ घुमाएँ। ये हरी खाद के रूप में काम करती हैं, नाइट्रोजन और दूसरे पोषक तत्वों की भरपाई करती हैं। और, और भी हम पॉइंट लिख सकते हैं क्योंकि पाँच नंबर का क्वेश्चन आएगा इस प्रकार। कार्बनिक खाद, ज़्यादा से ज़्यादा कार्बनिक खाद का इस्तेमाल करें। पानी के बहाव को रोकें, पानी के बहाव को रोकें। ढलान वालों क्षेत्रों में घास और पेड़ लगाएँ। कृषि भूमि को प्रदूषण फैलाने वाले उद्योगों से दूर रखें। पहाड़ी क्षेत्रों में कंटूर सिंचाई को बढ़ावा दें और ढलानों पर गुल्ली बनाकर उतरते हुए पानी के वेग को कम करें। इतना पॉइंट इनफ है हमारे फाइव नंबर के क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो आइए हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन है, स्वतंत्रता न्यायपालिका की आवश्यकता का विश्लेषण कीजिए और जनहित याचिका का महत्व बताइए। आइए हम इनका दोनों का आंसर एक साथ देखते हैं। पहला हमको बताना है स्वतंत्रता न्यायपालिका की आवश्यकता। देखिए, स्वतंत्रता न्यायपालिका की आवश्यकता और इसकी विशेषता इस प्रकार है। न्यायपालिका की आवश्यकता, स्वतंत्र न्यायपालिका की आवश्यकता इसलिए होती है क्योंकि इससे कानून के शासन की रक्षा होती है, लोगों को समान रूप से न्याय मिलता है, सरकार के राजनीतिक दबाव से न्यायपालिका मुक्त रहती है। और पॉइंट लिख सकते हैं, संविधान की रक्षा होती है, लोगों के मौलिक अधिकारों की रक्षा होती है। स्वतंत्र न्यायपालिका की विशेषताएं जैसे, ये तो शायद वही आ गया, नहीं, हाँ, स्वतंत्र न्यायपालिका की कुछ विशेषता ये हैं और जैसे कि न्यायपालिका निष्पक्ष होनी चाहिए, न्यायपालिका को सरकार और किसी भी अन्य बाहरी ताकत से मुक्त होना चाहिए और न्यायपालिका को पुरस्कार या व्यक्तिगत उन्नति की संभावनाओं से भ्रष्ट नहीं होना चाहिए और न्यायपालिका को लोगों का विश्वास होना चाहिए। और जैसे कि फाइव मार्क्स के अकॉर्डिंग जितना मैंने बताया उतना काफ़ी है, बाकी भी बहुत आंसर ये बड़ा मैंने लिख लिया है। न्यायपालिका को उन लोगों के लिए उचित रूप से सुलभ होना चाहिए जिन्हें इसकी ज़रूरत है। ठीक है, अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जनहित याचिका का महत्व बताइए। आइए इसका आंसर देखते हैं। जनहित याचिका के कुछ महत्व, जैसे कि जनहित याचिका से सार्वजनिक निकायों की जवाबदेही तो सुनिश्चित होती है। यह सुनिश्चितता करते हैं कि वह अपनी शक्तियों का सही इस्तेमाल करें और सही विकल्प चुनें। जनहित याचिका से कानून के दायरे का विस्तार होता है। न्यायाधीशों को कानून को समझने और उसे विकसित करने में मदद मिलती है। जनहित याचिका से उपभोक्ता कल्याण, पर्यावरण और मानव मानव अधिकारों जैसे मुद्दों पर ध्यान केंद्रित होता है। और जनहित याचिका से कमज़ोर लोगों को आवाज़ मिलती है, वह अपने अधिकारों की वकालत कर सकते हैं। और जनहित याचिका से मीडिया कवरेज और बहस के जरिए सार्वजनिक समस्याओं के बारे में जागरूकता बढ़ती है। जनहित याचिका से समानता के अधिकार को बढ़ावा मिलता है। यह जीवन और व्यक्तित्व को अधिकार को भी सुनिश्चित करता है। ठीक है, जनहित याचिका से सामाजिक परिवर्तन होता है और कल्याण सुनिश्चित होता है। जनहित याचिका से गरीबों और हाशिए पर पड़े पड़े लोगों को न्याय मिलता है। जनहित याचिका से न्याय समीक्षा की अवधारणा को लागू करने में मदद मिलती है। जैसे कि मैंने इसमें आठ से दस पॉइंट लिखे हैं, ये बहुत ज़्यादा हैं, कम से कम ये आठ नंबर का कोई क्वेश्चन होगा तो इतना बड़ा आंसर आप तब लिखना। वैसे आप यहाँ तक लिख सकते हैं फाइव मार्क्स के क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ठीक है। आइए हम अपना नेक्स्ट देखते हैं। अब अब हमारा खंड डा यहाँ पे ख़त्म होता है, फाइव मार्क्स के दो क्वेश्चन आएंगे, फिर आएगा हमारा खंड डा। फिर है दिए गए गद्यांश को, मतलब आपको फिर गद्यांश आएगा। अब अभी आप फॉर्मेट देख लें। अब इसका मैं नेक्स्ट पार्ट बनाने वाला हूँ जल्दी ही, पार्ट टू। आपका गद्यांश आएगा कुछ छोटा छोटा आपके चैप्टर के अकॉर्डिंग, उसमें से कुछ टॉपिक से उठा लेंगे और कुछ क्वेश्चन पूछेंगे, जैसे इसमें पूछे गए हैं तीन, ठीक है। फिर खंड छः, किन्हीं पांच स्थानों को उचित संकेतों द्वारा दर्शाइए, मतलब आपका मैप भी आने वाला है फाइव मार्क्स का, तो आपका मैप देखिए इस, इस अकॉर्डिंग आएगा आपको क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पेपर के साथ नहीं आएगा, मैप आपके टीचर प्रोवाइड करेंगे तो आपको फिल करना होगा। इस मैप की भी, भी एक मैं सेपरेट वीडियो अलग ज़रूर बनाऊंगा कि इसको कैसे फिल करना है, तो अभी आप देखिए और इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी आएगा। और अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, वो सॉरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you guys.